बिनेश कार्तिक की ताबरतोर बल्लेबाजी के दम पर भारतिय टीम निदहाश ट्रॉफी को दूसरी बार जीतने में भी सफल रही कोलंबो के आर प्रेमदासा स्टेडियम में खेले गए यताबी मुकाबले में बांगलादेश के खिलाफ एक समय भारत हार की ओर बढ़ता दिख रहा था जब सदर्वे ओवर की आखरी गेन पर मनेश पांडे को आउट कर बांगलादेश जीत की ओर बढ़ता दिख रहा था भारत को अगले दो ओवर में जीत के लिए 34 रन और बनाने थे थभी क्रीज पर आए दिनेश कार्थिक ने आठ गेंदो पर 29 रन की ताबरतोर पारी खेलते हुए भारत को जीत दिला दी कार्थिक के इस बहतरीन प्रदर्शिन के लिए उन्हें मैन आफ दा मैच भी गोशित किया गया जबकि सीरीज में आठ विकेट चटकाने वाले वाशिंग्टन सुन्दर को मैन आफ दा सीरीज का किताब मिला कार्थिक ने दो चक्कों और दो चौकों की मदद से भारत को 12 गेंदों पर 34 रनों से 6 गेंदों पर 12 रनों तक पहुँचा दिया अंतिम ओवर में भी विजय ने गेंदे खराब की और फिर पाच भी गेंद पर आउट हो गए अंतिम गेंद पर भारत को जीत के लिए चक्के की जरुवत थी और कार्थिक ने ये कमाल करते हुए भारत को यादगार जीत दिला दी HCN News की रिपोर